वेलकम बैक देखिए आज हमनों गुरूप थियोरी में बहुत ही इंपॉर्टेंट गुरूप के बारे में डिस्कस करेंगे और वह है डाइडरल गुरूप जिसको हमनों डी इन से पहचालते हैं काफी इंपॉर्टेंट है यह जो कि आप जब भी किसी ओप्शन को डिस्कार्ड करते हो तो काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है इसका कंप्रीट कांस्ट्रक्शन देखेंगे इसकी ओडिटी देखेंगे कि कौन-कौन से ओडर का सब्ग्रूप होगा तो हम लोग इन को वन बात करें तो जिससे आप देखोंगे तो आपका ड़िएту रिंटी झॉल बनेगा दो मीट से ने बनता है निंट्री झांटिंस मे विख वनता है थिक के हिसाब से इसमें गुरूप फॉर्म कर सकता है तो इसको हम लोग कहेंगे क्या गुरूप सेमेट्री ऑफ इक्विलेटल ट्रेंगल काफी इंट्रेस्टिंग है खुब मजा आएगा ठीक है देखिए तो आपको अच्छा लगेगा तो आपको आपको अच्छा लगेगा तो जो करेंगे की तरह करेंगे हान दौसरा करेंगे हैं काम करेंगे मिलता है तो जब विजो की गा설या आपको शाहिं और पर रख्खा की त्रफ चला गया है पद्छा करेंगा क on इसे डॉट डॉट से दिखलाया ठीक है तो अब जैसे आप भी इस तरह करते हो कि बहुत बहुत मुस्किल टास्क नहीं है ठीक है कि आपको यह सब ले लेते हो ठीक है प्लेन पर किसी को रख दीए अब उसको आप इस देखो आउ पर किस तरह का रोटेशन औ का जीरुटिटि का क्या मतलब यह है कि हमने रोटेट वाइद से अपने ही पोजिशन पर है जयँ अपने प्लम किसे होगी करेंगे अच्छा अब देखो अगर मैं आर 120 डिगरी से करता हूं तो आपको पता है कि पूरा इंटरनल एंगल होता है अगर मैं 120 डिगरी से करोंगा तो क्या होगा तो आप समझो जब वह आपका चला आएगा बी पे तो क्या हो जाएगा फिर वन ट्वेंटी से अगर बी रोटाइट होता है तो वी चला जाएगा तो पूजिशन होने वाली है तो आप इसको देखना बढ़िया से इसको आप बी पे और आपका बी चला गया सी पे अदम आराम से देखिए तो काफी मज़ा आएगा तो यहां पर मैंने लिखा हुआ है आर वन ट्वेंटी यानि यह वन ट्वेंटी डिगरी का रोटेशन हुआ है तो इसके बाद मैं फिर से इसको वन ट्वेंटी करता हूं तो यह केतन पर चला आएगा यहां पर चुला जाएगा यहांपर चलायगा जाया अब इसके बाद अगर मिल लाएगा तो जो डिफरेंट थी रोटेशन मिलेंगे मेरे को वह एक कह सकते हो कि आर जीरो जो के एज इस था ठीक है एक्च्वल पॉजिशन आइडेंटिटी एलिमेंट दुसरा आर वाट ट्वेंटी आतिसरा आपका आर टूफोटी डिग्री ठीक है जी यह होगी आपका आप फिर से टूफोटी से करने का मतलब क्या है कि आपका फिर दाइटो एप चला जाएगाने का तो इस तरीके से हमारा यहां पर चेंज कर रहा है तो यह आपको डिफनिटली क्या है कि साइकटली कडिंशन को को करता है एक साइkलिक रोकरता है तो मैं यह कह सकता हूं आज इसको आगे देख भी पाएंगे के हमारा हूं से एलीमेंट मनदा है तो इसमें भी एक एक्सिस के अबाउट में फिलिप किया जाएगा और एक्सिस कैसा जिते तेसे देखिए आपका टीकाई ए बीसी तो मैं एसे पास करता हुआ अब आपको समझता हुआ यह मेरा महलोग हो गया अब यह मैरा यह को स्वाइप करूगा स्वाइप मतलब कि यह जो एक फिक्स किया तो देखो मेरा बी और सी आपस में वाइप हो रहा है ठीक है इस एक्सिस के अबाउट में सी बी पे चला आएगा बी एक चलाएगा तो दो भर्टेक्स में चेंज आएगा बी सी पे चला आया और इसे तरीके से इसको मैं दोंगा नाम इसी तरीके से अगर मैं एक्सिस के बाउट में फिल्ट करता हूं तो ए और बी आपस में चेंज करेंगे ठीक है तो आपको तीन एलिमेंट मील रहा है कौन-कौन करने से इसको मैं रिफ्लेक्षोन नाम तो ठीक क्यों रिफ्लेक्शं में च्यों में रिफ्लेक्श्न वा स्थक्रणीlarını अब्जेक्ट में अपको मैं यहां पर दूब्वेस्ट रैप्लाइब य्श्न कर रहा हूं तरह यहां पर तीनों आपका हाईगा आपॉ Cum हम एक आप देखो गए ना कि अगर मैं इसको दोबारा फिलिप करता हो अपने किया तो ऐसे हो गया अब दोबारा आप करेंगा फिर ऐसे हो जाएगा से पोजीशन पर आ जाएगा एक्च्वल पोजीशन पर आ जाएगा ठीक है ना यहीं बोल रहा है कि अगर दोबारा फिलिप करते हैं तो वो क्या हो जाएगा वो औरिजिनल आइडेंटिटी पर पहुंच जाएगा तो अब कोई आइडेंटिटी पर पहुंच जा रहा है इसका मतलब क्या है कि दो बार करने से यह काम यह आइडेंटिटी पर पहुंच रहा यानि आप एको दो बार operate कर रहे हो तो identity मिल जा रहा है इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि एक का जो order है वो क्या है तू है याद रखेगा जो भी फिलिप से मिलेगा जो भी reflection मिलेगा ना उसका order क्या होने वाला है तू होने वाला है very important है यही सारी चीज़े तो इसको बनाना चाहोगे तो बिल्कुल आप में बना सकते हो ठीक है तब हम यह देखेंगे कि जो मेरे को यह rotation मिल रहा है और जो reflection मिल रहा है इससे मेरा मेरा किस तरह का group फॉर्म होगा अगरा मैं आपको ग्रूब दिखाओं को देखो मैंने यहाँ पर ग्रूब दिखाया दिया इस इसको आप F से डिनोट करोगे ठीक है तो मैंने दिखा कि तीन मेरे को rotation मिला है पहला rotation तो आर जीरो था जो कि identity element था दूसरा rotation आपको वापस identity मिल लाता है और जो आपको rotation से मिल रहा है वह आपका cyclic subgroup त्यार करेगा तो अगर तीन element का आपको cyclic subgroup है ठीक है तो आप जेर्नली उसको बोल सकते हो simply यह क्या यह जिट्थरी क्या isomorphic होगा यानि जैसे आप जिट्थरी का table बनाते हो ना 012 या आप यूलर function का यूज करते हो simply आप उसके लिए rotation के लिए आप यह यूज कर लेना मैं आपको फास्ट बता रहा हूं ठीक है चुकि आप सब कुछ पढ़े हुए हो जब भी हम rotation के element की बात करेंगे हम उसको as a cyclic subgroup का element treat करेंगे ठीक है और फिलिप के सारे element का order तो 2 होगा अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर हम यह देखेंगे न कि इसमें कुल कितना element है तो इसमें total 6 element है तो मैं कहा सकता हूं कि यह जो order है मेरा order of this group क्या है आपका 6 है ठीक है इसी को हम लोग D3 call करेंगे D3 means तीन है ठीक है इसमें element आएगा चाहँ तो आप इसको सौट में ऐसे लिख सकते हो कि एक आरवन रोटेशन आरवन रोटेशन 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 हमको मिलता है ठीक है और तीन हमको reflection मिलेगा F1 F2 F3 इसी तरीके से भी सकते हैं कोई सुनी है चाहे तो आप इसमें हम देख रहे है कि order of D3 क्या रहा है मेरा 6 रहा है ठीक है double of N होगा तो आपको कितना है 3 है तो आप इसको कह सकते हो कि 2 x 3 है यहने 2N है इसका order ठीक है कि आपको 3 reflection मिलेगा 3 आपको reflection मिलेगा देख सकते हैं यहां पर order 6 आ रहा है 3 प्लस 3 तीन rotation और तीन आपको फिलिप यह तो reflection ठीक है तो आप देखिए अगर मैं D3 का quick structure बनाऊं याने complete order description table देखूं कि इसमें किस-किस order के कितने element होंगे और कौन-कौन से subgroup होंगे तो अब आप इसको बहुत ही जल्दी देख सकते हो जैसे आप quickly देखो यहां पर D3 हमारे पास में क्या था तो D3 हमारे पास में जो element है वह है आपका और युरो डिग्री और 120 डिग्री और 240 डिग्री यह हमारा हो गया rotation और उसके लावा जो हमारा फिलिप है वह हमारा एफ-ए-फ-बी और एफ-सी ठीक है यह अब आप देखिए हैं पर अगर मैं में इस्में इसमें जो भी आपको शोर मिलेगा वह 3 एकारणिंग मिलेगा ठीकbertal को में कॉनबंगा एक साहे खिए-खल एक सन्च कर दोद कि यह जो यह जो मुर्वाण और देखिए बहुत ही फास्ट बनता है अभी हम जैसे आगे बढ़ेंगे ना अभी तो समझा रहा हूं डी फोर डी फाइब में बहुत फास्ट हो जाएगा ठीक है तो देखिए वन तो वन किसका ओडर होता है तो वन डिफिनिटिली ओडर होता है आपका आपका आइडेंटिटी सहब होता ब brackus seven वाभी किछ सब्सक्राइब क्या होगा बताइए तो 6 का दिवाइजर होगा वन तो यतो, तो यतो तो नमबर अफ एलिमेंट को अलग कर ले रहा है जो जिट थरी का डिभाइजर है जिसे वन और थरी तो वन को मैंने अलग किया क्यों अलग कर रहा हूं मैं आपको बता रहा हूं ठीक बहुत मज़ा आएगा तो इसलिए कि यह जो है साइकलिक पार्ट से आ रहा है ना आपका give L three हमाराablo最近 पार्ट से आये तो नमबर फिले में कुछ करना नहीं आपको क्या करना है म्हां के लिए नमबर के लिए की उसमें आटा होंकितना होगा तो आठीक है यह आपको फायदा होगा देखो कितना फायदा हो रहा है अजटेको इसके बाद आगए तो वन इसलिए कि मेरा साइकलिक जुम्हेरा पाट है उसका डिवाइजर था ठीक उसके ऑडर का डिवाइजर था और अगर साइकलिक वाले से आप निकालते हो एलिमेंट यहाँ पर है ही नहीं तो कि हम देख रहे हैं कि यहा तो साइकलिक पाट में से है यह तो उर्डल का है ठीक है तो यहाँ पिरrą श कौई ट्रका कहीं मिलता यह कंफर्म कर रहा है कि यह क्य और लिकाए नवट है थी औरिक तोटल कितने element है यहाँ 134 तोटल 6 element का बायो डाट आपको मिल गया कि कौन सा element कितने और का है अब देखते हैं number of subgroup के किस order पर आपको कितना subgroup मिलेगा तो देखे वन order पर हमेशा एक ही subgroup मिलता है ठीक है वन order का हमेशा एक ही subgroup होगा वहागा है तो आइडेटी आप लेते हूं ठीक है तो ड़ती यहां पर कॉन है आपका अर नौट औ이इनटीटी है और शीरो ठीक है अजीरो डिगरी अच्छा अब देखेंगे कि 3 यहां पर दो उड्र का कितना element है तो दो order का 3 element है तो दो order का कितना सब गुरूप होगा दो order का कितना सब गुरूप होगा अब देखें दो जो है न हमारा यह क्या है यह मेरा प्राइम है ठीक है और प्राइम और पर जो भी सब गुरूप मिलता है वो क्या मिलता है साइकलिक मिनता है ठीक है अब िसमाजीers नहीं हए आपको संजाला हों में तेको कि यहां भी प्राइम ही तीन भी अपका प्राइम है ठीक है तो प्राइम होड़र का सब ग्रूप क्या होता है साइकलिक होता है अच्छा अब यह ये जो होता है अगर यह डार्येक्ट आपको साइकलिक पार्ट से मिले तो वह क्या होगा वह युनिक होगा तो अगर आपसा को देखो गए असमें के साब डायेट बिल श Q थे रिबा पार्ट यह पांट आपका आरम 2022 टीडिडियर और 2014 थीकर यह वाला पार्ट है है तीन वाले मिं लेकिन दो वाले में क्या है दो वाला चोकि इसका इसके और का डिभाईजर नहीं है ठीक है इसमें भी सधोर मिलेगा तो इसमें भी मिलें हुए ठीक है अघर आइड गूर्प में आपको निकालना तो ध्यान दिजेगा प्राइम ओर्डर का सब ग्रूप साइक्लिक होता है ठीक है अगर यह आप जड़न से निकालेंगे ध्यान दिजेगा अगर आप इसको जड़न से निकालेंगे तो आपका यूनिक होगा इसको तो यूनिक होगा और इसको अगर आप कोई फाइनाइट सब गुरूब इंफानाइट गुरूप इंफानाइट ग्रूप ऑफ आडर एन यह पोरा फारमुला होताएं में अपना पर लिकता हो आपको ती पारमुला होता है हमारा इकल टी होता है M tornado influential है कि दोख और ओड्र इन डिवाइड़ '... यह होता है थीक है ur function phin तो आपको यह देखना है दो आपका प्राइम है इस पर आपको साइक्लिक göूप मिलेगा ठीक है कितना मिलेगा तो और वषनाफ मेंट आपको यह दिख रहा है कितना है हो ठीक है जिए और बटया का 53 in 53 का मतलब क्या होता यूलर function 53 कर Weider अच्छा फाइटू लेंगे न माफ इसलिए कि आप दो अडर पर काम कर रहे हो न जो अडर हो का भी ले रहा है तो फाइटू तो थिरी भाइटू और फाइटू का भेलू क्या होता है वन होता है तो यह आपका थिरी आ गया तो आप देख सकते हैं कि यहां पर हमको तीन सब एक्छाम मिल रहा है क्या में इस तीन नहीं था अगर सब्सक्राइब करना था साइक्लिक पार्ट नहीं था तो हमने यहां पर फॉर्मुला लगाया तो हमें मेरे को तीन साइक्लिक सब्सक्राइब कौन-कौन होगा यह भी मैं आपको बताता हूं ठीक है सब बात हम लोग करेंगे कोई टेंशन वाली बात नहीं है ठीक है अच्छा अगर आप क्या हो जाएगा फाइटरी का फैटरी का होता है तो ही होता है तो आपको यूनिक ही मिलना है ठीक है पर चुकि यह सब्सक्राइब का पार्ट था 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 तो मैंने बिंदास लिए कि यह वन होगा बात फॉलो कर रहे हैं एकत्म कुछ सोंचना ही नहीं है हां लेकिन आप यहां पर आपका order का कौन सा सब्यूप मिलेगा यह तो कौन होगा ठीक है अब हम लोगा कि तोटल मेरे को मिल रहा है टोटल नंबर ऑफ सब्यूप टोटल नमबर आप जो सब्गूरूप है वो क्या है वह आपका वण ट्रीवल वाला ठीव फोर फाइब और यहां पर आपको वन एक मिला शिक्स ठीक है तो टोटल सब्गूरूप मेरे को सिक्स मिल रहा है अगर हम लोगे बात करें नंबर आफ प्रोपर सब्गूरूप की तो नंबर आफ प्रोपर सब्गूरूप कीतना है तो नंबर आफ प्रोपर सब्गूरूप हो जाएगा आपका यहां पर फाइब ठीक है तो प्रोपर सब्गूरूप सारे फाइब है और प्रोपर सब्गूरूप जितने भी हैं वह क्या है वह आल साइक्लिक है यह काफी इंट दो और का कौन-कौन सा सब गुरूप बनेगा अगर यह आप देखना चाहते हो तो बिल्कुल आसानी से आप देख पाऊगे मैं आपको बताता हूँ देखो यह से हमारा हमारा डी 3 क्या था डी 3 था हमारा आर जीरो आर 120 आर टूफोटी फिलिप ए फिलिप भी फिलिप सी यह था अगर दो और का निकालना चाहते हों को तीन साइकलिक सब गुरूप कौन होगा तो बाई देखो एक तो आपको आइडेंटिटी लेना ही लेना है थेरी साइकलिक सब इसके लावाय कौन आप लेंगे तो दो डिगरी का जो दो ऊर्डर का इलीमेंट है आर जीरो एफ-बर लेली जी फिर एस थरी कैसा बन जाएगा तो इस तरी के साइवार तीन सब गुरूप बन गया यह तिनसफ ग्रूप क्या है थिनों साइकलिक है दो प्राइम सब सब कुछ दिखा दे रहा हूं आपको कुछ भी छोड़ने वाला मैं नहीं ठीक है कि कौन कितना सब सब कुछ आप कर सकते हो ग्रूप का पूरा जो बायो डैटा होता है बिलता है थे लांट को इनलेंट मिलता है आप को इससेल्फ और से मिलता है तो चाहें नमबर और निकालने के बात हो या बिल्कुल की बिखली निकाल पाएंगे तो आगे बढ़ते हैं अभी आप देखें एक इंप्पॉर्टेंट बात है वह भी मैं आपको बता दूं क्या है इंप्पॉर्टेंट वेरी इंपॉर्टेंट है हम यह देखेंगे जो हमारे डी एन होता है जैसे हैं पर डी ठीटीक है डी इस नॉन डीटी इस नॉन अविलीएन ठीक है हम लोग निये देखा कि ऊपर में इन यह नॉन सैकलीक था ठीक है नॉन सैकलीक क्यों था चुक्क इसके पास में जो है सिक्स और का एलिमेंट नहीं है तो यह तो कन्फर्म हो गया कि गीन साइट यह बट्यूंग आप यह नॉन अब्यल याद रखेगा इंभी बाता हूं ठीक है इन जिनरल जो मारा डी इन होता है अगर तीन हिंगे या उससे बढ़ा लेंगे तो और उस्हें का अब आपका नों अबिलेटिटली और इसका मतलब्स है कि आपका एक टीक्रेट्व आब अच्छा अब देखिए यहाँ पर यहाँ यह देखेंगे जिसे अगर मैं N को 2 रख़ों तो न को 2 रखने पर क्या आजाएगा यह आपका D2 आएगा और D2 क्या है तो तो इसमें आपको 4 होगा उसके लिए होगा अच्छा अब हम देख लेते हैं कैसे पूरूफ कर सकते हैं इसको जैसे यहां पर आप देखेंगे ना आपको दिखा रहा हूं यहां आप देखेंगे कि आप फिलिप यह नहीं पाओगे इक्वल किसके अदिख सकते हो ठीक है ऐसे मैं आपको दिखाता हूं आपको दिखा देता हूं ठीक है अच्छा अब F of GX का मतलब क्या होता था यहां था फ है इसको लिखते थे हम लग फ ऑफ GX अ ध्यां दिजेका कि पहले आपका आपका operate हो रहा है फिर्स्ट आ यहां पर weather यहां पर देन आपका online आपका लगा ठीक है है तो पहले हमनो प्लट करेंगे और फिर उसमें फी को अप्रेट करेंगे defines अब जी एक्स कहां पर आपको रूल लगाना है ठीक है तो अब दिखेजिए इससे इफ एफ ऐफ बी का मतलब क्या हो जाएगा इफ बी एफ इस बी का मतलब हो जाएगा पहले आप फिलीप करेंगे इफ भी बी के अबाउट जो एक्सिस लेंगे उसमें फिर आप फिलिप करेंगे इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब होगा फिलिप कि अबाउट बी पहले आप यह करेंगे ठीक है फिर क्या करेंगे फिर फिलिप आएं तब आउय्ट किजीगा सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब इससे मैंने फ्लीप कर दिया फिलिप कर देंग तो क्या hardcore आप आप प्रम इस दरहाएगा फिरशक्ष गार्या व्यल्प अब करेंगे और यहां पर हम लोग क्या करेंगे और यहां सब हम लोग क्या करेंगे हुआ एया हुआ है इसी तरीक से अगर मैं निकालता हूँ एक में करूँ गांगा अगर तो देखिए कैसे होगा इसे आपका बालोड ट्रैंगल है ठीक है ए बी-सी में एक बालोड में करता हूं तो एक को मैंने सब्सक्राइब करेंगे तो आप क्या होगा जी ए और सी आपस में स्वाइप करेंगा तो आपको रिजलेट इस तरह से मिलेगा ठीक है किस तरह का देखो यहां पर यहां पर यहां पर यह है ठीक है भी का पोजिशन भी चेंज है इस तो सारा पुजिशन चेंजर तो यह जो है इस दोनों प्रिक्चर है न यह दोनों आप सेम नहीं आपस में यह दो बीक्चर ठीक है तो हो किलियर ली देख रहा है क्या किया कि यह आपका जो अब बी है जो के दो एलिबेंट था आपका डी थी का ठीक है तो एफ अ इस बीज नॉट इकवल टू अभी एफ ए ठीक है यानि यह को मोटरी प्रोपर्टी को तो फोल नहीं कर रहा है को मोटरी प्रोपर्टी तो अपका नउट अभीलेण एन तीक है अजैसे आप यहां पर देख चोड़ा हम लोगों ने कुछ भी नहीं चोड़ा यह भी देख लिया कि यह नॉन साइकलिक है यह नॉन अबेलियन है इसमें कितने और के कौन-कौन से सब गुरूप है कैसे कैसे सब गुरूप है कितना सब गुरूप है दो आपको बिल्कुल इसी तरीके से पढ़ना है कुछ तरह का कोई कोश्चन आता है तो आपको जैसे मिंटों में बनना चाहिए उसी तरीके के बनेगा ठीक है तो आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा लाइक कीजिए चैनल पहरे हैं सब्सक्राइब कीजिए ठीक है ज्यादा बच्चे जुडएंगा तो और भी अच्छा प्लेटफॉर्म बनेगा ठीक है और अगर आप पुरा कोर्स करना चाहते हो तो सिस्टेमेटिक कोर्स पेडियेफ के साथ लॉट ओफ एमसी के साथ आपको मिल दाता है मेरे अप्लिकेशन पर अप्लिकेशन मेरा आप डाउनलोड कर लो एप्लिकेशन का लिंक आपको डिस्क